आभासी दुनिया के मेरे दोस्तों, रतनलाल बोल रहा हूँ। लाल की क्लास काम की बात में आपका स्वागत है और पेश है AmbedkarNama एपिसोड नंबर 242। आज 24 जनवरी है, जननायक कर्पूरी जी की जयंती है। कर्पूरी जी बिहार विधानसभा से लेके और चीफ मिनिस्टर तक रहे, सदस्य से लेकर चीफ मिनिस्टर रहे, लोकसभा में भी रहे और बिहार और देश के जाने माने नाम है। आज यह एपिसोड उन्हीं को समर्पित है और आज हम बहुत ही प्रासंगिक विषय पर अपनी बात रखने जा रहे हैं कि उस विषय पर कर्पूरी ठाकुर साहब ने क्या कहा था। साथियों, बिहार विधानसभा से उनके संसदीय जीवन पर दो किताबें छपी हैं और मेरे साथ मेरे शोध सहयोगी रिसर्च असिस्टेंट ईशान लाल भी हैं और मैं उनसे आग्रह करूंगा जरा वो किताब मुझे दिखाएं। ये दो किताबें छपी हैं और आप देखिए, कर्पूरी का संसदीय जीवन, ये है पहला भाग है उन्नीस सौ बावन से 1966 तक और दूसरा जो वॉल्यूम है ये देखिए, दूसरा वॉल्यूम है वो है उन्नीस सौ सड़सठ से 1988 तक और ये किताब का सीधा भाग है, ये देख लीजिए ऐसे, और ये इसका पिछला भाग है। लेकिन अगर किताब के पन्ने को आप पलटेंगे तो मैं एक एक पन्ना पलट के पहले दिखाना चाहता हूं और आप देखिए कि ये किताब सीधा है या उल्टा है। ये इसका पिछला भाग है किताब का और ये इसका अगला भाग है, ऐसे देख लीजिए, और ये पिछला भाग है। मैं इसको पलटता हूं कि अगला जो भाग है किताब का, ये जो कवर पेज है, इसको गौर से देखिए आप, और इसके पन्ने को मैं पलटता हूं। आप ये बताएं कि ये, ये जो है पहला पन्ना है कि आखिरी पन्ना है, ये सीधा किताब छपी है या उल्टा छपा है, ये देखिए। और जो साथी बिहार के विधानसभा में या जो सांसद और विधायक मंत्री जो बिहार के देखेंगे, उनसे आग्रह है कि इतनी बड़ी त्रुटि जो है ये कैसे हो सकती है। ये पिछला, ये अगला पन्ना है लेकिन ये शुरू होता है आखिरी पन्ने से, और ये पिछला पन्ना है और ये शुरू हो रहा है पहले, पह, पहले पन्ने से, देख लीजिए। तो ये अजीब अद्भुत था। मैं किताब जब खोल रहा था तो मुझे लगा क्या ये महज संयोग है या बिहार की राजनीति में आज जितने बिहार के जितने बड़े नेता हैं उनमें, उनमें कर्पूरी जी के लड़के रामनाथ ठाकुर साहब भी शामिल हैं। वो जेडीयू से राज्यसभा के सांसद हैं और बिहार के जितने बड़े नेता हैं वह सब कर्पूरी जी की शागिर्दी में ही सब पले बढ़े हैं, सबको, सबकी ट्रेनिंग उन्हीं के नेतृत्व में हुई है। तो क्या यह समझा जाए कि जिस तरह से किताब को उलट दिया गया है, किताब के पन्ने को उलट दिया गया है, तस्वीर को उलट दिया गया है, क्या उसी तरीके से कर्पूरी जी के जो सिद्धांत थे, जो राजनीतिक सिद्धांत थे, जो सामाजिक सिद्धांत थे, उसको भी पलट दिया गया है? यह सोचने वाली बात है। इसलिए मैंने किताब की तस्वीर दिखाई। ईशान साहब का शुक्रिया, वो मेरे साथ लगातार इस कार्यक्रम में शामिल हैं। तो ये दो वॉल्यूम आप लेना चाहें तो आपको वहाँ पे जो स्टेट आर्काइव है वहाँ से मैंने खरीदा था। और मैं आग्रह करूँगा कि जितने बिहार के नेता और सामाजिक कार्यकर्ता ये सुन रहे होंगे वीडियो, वो किताब जरूर लाएँ और जो मैंने दिखाया है उसमें से टिप्पणी करें और पढ़ें। बहरहाल बहरहाल चलिए मैं अब काम की बात की ओर चलता हूँ कि आखिर कर्पूरी जी ने क्या कहा था। और इस संदर्भ में मैं 21 जनवरी 2021 को एक बिहार पुलिस मुख्यालय के आर्थिक एवं साइबर अपराध प्रभाग से एक चिट्ठी जारी जारी हुआ है। और चिट्ठी जारी करने वाले हैं नयर हसनैन खान, जो कि अपर पुलिस महानिदेशक हैं और आर्थिक अपराध इकाई बिहार पटना। यह चिट्ठी बिहार सरकार के सभी प्रधान सचिव और सचिव को लिखा गया है और इसकी प्रति जो है मुख्य सचिव, अपर मुख्य सचिव, पुलिस महानिदेशक सबको प्रेषित की गई है, सबको भेजा गया है। इसका जो विषय है वो विषय है सरकारी पदाधिकारियों के संबंध में सोशल मीडिया, इंटरनेट पर अवांछनीय व्यक्ति संगठनों द्वारा की जाने वाली आपत्तिजनक टिप्पणियों के संबंध में। इस विषय पर पहला मेरा प्रश्न है कि ये अवांछनीय लोग कौन हैं, ऐसे संगठन कौन हैं, इसकी पड़ताल, इसकी पहचान कैसे होगी, इसके बारे में इस खत में कुछ नहीं लिखा हुआ है। आगे जो लिखा हुआ है मैं पढ़ता हूं, उसके बाद कर्पूरी जी की बात इसी विषय पर रखूंगा। महाशय, उपरोक्त विषय के संबंध में ऐसी सूचनाएं लगातार प्रकाश में आ रही है कि कतिपय व्यक्ति संगठनों द्वारा सोशल मीडिया, इंटरनेट के माध्यम से सरकार, माननीय मंत्रीगण, सांसद, विधायक एवं सरकारी पदाधिकारियों के संबंध में आपत्तिजनक, अभद्र एवं भ्रांतिपूर्ण टिप्पणियां की जा रही हैं। यह कानून के विधि विरुद्ध एवं कानून के प्रतिकूल है तथा साइबर अपराध की श्रेणी में आता है। इस कृत्य के लिए ऐसे व्यक्तियों, समूहों के विरुद्ध विधि सम्मत कार्रवाई किया जाना समीचीन प्रतीत होता है। उल्लेखनीय है कि आर्थिक अपराध इकाई आर्थिक अपराध के साथ साथ साइबर अपराध की नोडल संस्था है।
अतः आप सभी से अनुरोध है कि उक्त प्रकृति के मामले में संग, मामले संज्ञान में आने पर कृपया आर्थिक अपराध इकाई बिहार पटना को विस्तृत सूचना के साथ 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 अवगत कराने की कृपा की जाए, ताकि ऐसे मामले में आर्थिक अपराध इकाई द्वारा संज्ञान लेकर जांचनोपरांत संबंधित व्यक्ति समूह के विरुद्ध विधिनुकूल प्रभावी प्रभावी कार्रवाई की जा सके। नैयर हसनैन खान, इक्कीस एक दो हज़ार इक्कीस। जहाँ तक मुझे पता है, नयन साहब, जो हसनैन साहब दिल्ली विश्वविद्यालय के पढ़े हैं और जब मैं जुबली हॉल में रहता था तो वो पीजी मेंस हॉस्टल में दिल्ली यूनिवर्सिटी में रहते थे। ये स्पष्ट नहीं है कि क्या हसनैन साहब ने व्यक्तिगत तौर पर यह चिट्ठी लिखा है या सरकार के इशारे पर यह चिट्ठी जारी की गई है। जहाँ तक मेरा अनुभव है कि कोई भी पदाधिकारी, कोई भी ऑफिसर इस तरह का जो ऑफिस ऑर्डर निकालता है वह अपने आप नहीं निकालता है, उस पर राजनीतिक दबाव होता है, सरकार की ओर से दबाव होता है, उसके बाद ये निकाला जाता है। अब चलिए मैं लिए चलता हूं कर्पूरी जी ने अभिव्यक्ति की आज़ादी पर, और इस चिट्ठी को अगर ध्यान में रखें तो क्या मुजफ्फरपुर बालिका गृह में जो घटना घटी थी उसके बारे में बोलना अपराध है? जो अपराध, जो जो जिस तरीके से भ्रष्टाचार फैला है, नेता और अफसर भी भ्रष्टाचार के मामले में लिप्त होते हैं, पुल का ढह जाना, भागलपुर का जो घोटाला है, सृजन घोटाला, उसके बारे में बोलना क्या अपराध है? ये कौन तय करेगा? चलिए आगे, आगे चलते हैं कि आखिर कर्पूरी जी, जो कि नीतीश जी के भी गुरु रहे हैं और सबके गुरु हैं, लालू जी के भी गुरु हैं, कि उन्होंने क्या कहा था इस संबंध में। दिनांक 31 जुलाई 1978, उस समय कर्पूरी ठाकुर बिहार के मुख्यमंत्री थे और एक विषय आया था सदन में, अभिव्यक्ति स्वतंत्रता संकट पर वाद विवाद। इस पे वक्तव्य देते हुए उन्होंने कहा था कि अध्यक्ष महोदय, मेरा कहना है कि सदन में प्रत्येक सदस्य को अपनी अभिव्यक्ति के लिए स्वतंत्रता है, इस पर कोई पाबंदी नहीं है। समय जितनी पाबंदी थी उस समय, मतलब जब आपातकाल लगा था, जितनी पाबंदी थी इस समय है ही नहीं। लेकिन नियम के अनुसार, कानून के अनुसार सदन में अभिव्यक्ति करने में कोई पाबंदी नहीं है। सदन में अभिव्यक्ति चाहे पत्रकार के जरिए हो या माननीय सदस्य के जरिए हो, लोकतंत्र में तो इस पर पाबंदी रहनी ही नहीं चाहिए। अभिव्यक्ति पर जनता पार्टी की सरकार पाबंदी लगाने वाला नहीं है और न लगा रही है और न लगाएगी।
जनता पार्टी का जन्म तो इसीलिए ही हुआ है, अभिव्यक्ति की आज़ादी, स्वतंत्रता के लिए हुआ। इसलिए इसके लिए तो जनता पार्टी की सरकार बराबर लड़ती रही है और लड़ती रहेगी। आपकी सरकार इस पर अंकुश लगाए हुए थी, मतलब कांग्रेस की सरकार उस समय कह रहे हैं। जनता पार्टी की सरकार स्वतंत्रता के अनुसार, लोकतंत्र के अनुसार आचरण कर रही है, लेकिन आपने अवहेलना की है। हम लोगों ने जो नियम बनाया है वह संविधान के अंतर्गत है, कानून के मुताबिक है, उसके अनुसार जनता पार्टी की सरकार काम कर रही है। इसलिए कोई निश्चित प्रश्न आएगा तो सरकार निश्चित रूप से जवाब देगी। मैं फिर दोहराना चाहता हूं, जैसा कि मैंने डेढ़ दो महीना पहले कहा था, ये कबीर की दोहा यहाँ पे वो उद्धृत कर रहे हैं कर्पूरी ठाकुर साहब, निंदक नियरे राखिए आंगन कुटी छवाए। इसलिए मैं कहना चाहता हूं कि विरोधी दल को आलोचना करने का अधिकार है, सत्याग्रह करने का अधिकार है। आपकी सरकार तो सदन के मुंह पर, पार्लियामेंट के मुंह पर जाल लगाए हुए थी, जैसे जानवर के मुंह में जाल लगाया जाता था। तो क्या हसनैन साहब की चिट्ठी जो है वो जाल की तरह है कि जितने लोकशाही में विरोध करने का अधिकार सबको है, तो वो चिट्ठी को जाल समझा जाए जिसकी चर्चा कर्पूरी ठाकुर कर रहे थे उस समय। आपकी सरकार ने तो पार्लियामेंट के मुंह पर जाल लगा दिया था, कांग्रेस सरकार। लेकिन हमारी सरकार इंसान को इंसान मानती है, हमारी सरकार जानवर की तरह मुंह पर जाल नहीं लगाएगी। लेकिन मैं कहना चाहता हूं कि कानून के अंदर, नियम के अंदर सदन को भी चलाना है, आचरण रखना है। हम लोग जो कानून है उसके अनुसार काम करेंगे। आपके दफ्तर में जो काम करते हैं उनके लिए उनके लिए कानून अलग है। ऑफिस के जो बाबू लोग काम करते हैं उनके लिए कानून की प्रक्रिया है वो अलग बात है। <clears throat> सेक्रेटेरिएट में जो काम करते हैं उनके लिए अलग है। मैं कहना चाहता हूं, इसलिए मैं कहना चाहता हूं कि हमारी सरकार, जैसा कि माननीय सदस्य श्री तेज नारायण झा जी ने कहा है कि हमारी सरकार मौन है, इसके बारे में मैं कहना चाहता हूं कि कोई निश्चित प्रश्न जब आएगा तो सरकार उसके बारे में निश्चित तौर से जवाब देगी।
जहाँ तक अभिव्यक्ति का प्रश्न है, सदन द्वारा, संविधान द्वारा निश्चित और निर्धारित समय के अंतर, निश्चित और निर्धारित नियम के अंतर्गत अभिव्यक्ति की पूर्ण स्वतंत्रता है। इस पर न हमारी सरकार ने प्रतिबंध लगाया है, न लगा रही है और न लगाएगी। इसलिए माननीय सदस्य श्री अंबिका बाबू ने जो सुझाव दिया है, उसका मैं समर्थन करता हूँ। इसका मैंने पहले भी समर्थन किया है। ये कर्पूरी जी का विचार अभिव्यक्ति की अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता पर यह भाषण है और जो साथी ये भाषण देखना चाहते हैं, वो उनके जो संसदीय जीवन का कलेक्शन है, बिहार से छपा है, पेज नंबर 316 और 17 को देख सकते हैं। साथियों, आज के इस प्रोग्राम के माध्यम से मैं बिहार सरकार को यह संदेश भी भेजना चाहता हूँ कि अगर यह एपिसोड उनको लगे कि आपत्तिजनक है, उनकी आलोचना हुई है, तो वह नियम के तहत, अपने नियम, कथित नियम के तहत मेरे ऊपर मुकदमा करने के लिए स्वतंत्र हैं। लेकिन लोकशाही का मतलब एक पार्टी एक व्यक्ति नहीं होता है। लोकशाही का मतलब होता है कि हम अलग अलग विचार भी मानते हैं तब भी साथ रहते हैं। और सोशल एक्टिविस्ट और विरोधी पक्ष, जो विरोधी पार्टी होती है, ओपोजिशन पार्टी होता है, उसका काम होता है हर समय, और इंटेलेक्चुअल्स का काम हर समय होता है लगातार सरकार की गतिविधियों पर नजर रखना और उसकी समीक्षा करना और जरूरत पड़ने पर तीखी आलोचना करना। साथियों, आज के लिए इतना ही, और मुझे लगता है कि आज का ये एपिसोड कर्पूरी जी के जयंती पे आप सबके लिए एक बढ़िया एपिसोड है। आप ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कीजिए, keep sharing and watching AmbedkarNama, और घर घर तक, जन जन तक पहुंचाइए। और बिहार के जितने साथी देख रहे होंगे उनसे आग्रह है कि जो 40 सांसद हैं बिहार के और जो 242 जो एमएलए हैं और विधानसभा के जो अध्यक्ष हैं, उनके पास ये वीडियो जरूर पहुंचा दिया जाए ताकि वो समझ सके कि गले में माला विचारों पर ताला नहीं चलेगा। आज सब लोग कर्पूरी जयंती मना रहे होंगे, लेकिन मैं दावे के साथ कह रहा हूं कि इतने विधायक और इतने सांसदों के रहते हुए कोई भी व्यक्ति आज कर्पूरी जी के लेखन भाषण को जो दो मोटी मोटी वॉल्यूम छपा है वो पढ़ नहीं रहा होगा, लिख नहीं रहा होगा। शुक्रिया साथियों, जय भीम। अगले एपिसोड में फिर मुलाकात होगी। Good bye.